Hey guys, welcome back to my channel आज हम यहाँ पर बात करने वाले Bot Rockers 335 Wireless Bluetooth Headset के बारे में इसका Unboxing करेगो इसके Specialization के बारे में डीटेल में आगे वीडियो में बात करते हैं उससे पहले आप अगर पहली बार इस चैनल पर आये हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे बोट ने अपना ब्रांडिंग किया है और इसके साथ-साथ यहाँ पर जो इसकी टेग लाइन है बी लॉट एंड लोडेड वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी इसके साथ-साथ आपको यहाँ पर वाले पार्ट में लिखा गया हुआ है पर पर बॉक्स के पीछा वाले पार्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पर कई सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएगा जो इस एडटेट के अंदर आपको मिलने वाले है यहां पर आपको Bluetooth version 5.0 देखने को मिल जाएगा, इसके साथ यहां पर जो इसका charging port है, तो आपको USB Type-C charging port देखने को मिल जाएगा, Single Press Voice Assistant है, IPX 5 certified है, मतलब कि Water and Resistant आपको यहां पर मिलने वाले है, Low Power Consumption Chipset इसके अंदर आपको दिया गया हुआ है, आपको यहां पर SF Charge Technology देखने को मिल जाएगा, इसका मतलब हो कि कमने का दावा है कि यहां पर 10 मिनिट तक इस headset को चार्ज करते हैं, तो आपको यहां पर 10 अवर तक का playback time देखने को मिल जाएगा, दिया गया हुआ है, और इसके साथ साथ यहां पर जो इसकी battery capacity है, वो आपको यहां पर 30 अवर तक की battery capacity देखने को मिल जाएगी, और यह जो headset है, वो आपको यहां पर काफी low latency के साथ देखने को मिलने वाले है, मतलब कि gaming purpose से आप इन headset को लेना चाहते हो, तो आपके लिए य जो headset है, वो काफी भाइजमन रहने वाले है, इसके निचे वाले पट के बारे में बात करें, तो यहां पर इसके imported and marketed by की सारी डिटेल दी गई हुए, यहां पर इसकी MRP है, वो यहां पर 3,990 रूपीज दी गई है, लेकिन यह अभी Amazon के ऊपर से 2,000 के आसपास आपको यहां को मिल जाएगे, तो जल्दी से इसका unboxing करते है और इसके अंदर से कौन-कौन से content मिलने वाले है, उसके बारे में डिटेल में बात करते है, तो यहां पर हम जैसे इस box को open करते है, तो यहां पर पहले तो हमारा जो Bluetooth headset है, वो आपको देखने को मिल जाएगे और इसके साथ आपको two set of extra ear tips देखने को मिल जाएगी, one ear की warranty card है, वो भी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगे, और इसके साथ साथ यह headset है, उसकी एक user menu भी आपको यहां पर इसके साथ मिलने वाली है, और यह जो cable है, वो आपको USB type A to USB type C जो charging cable है, वो आपको यहां पर देखने को मिल तक अच्छी इसकी जो combination है, black and yellow color की हो मुझे अच्छी लगी है, यहां पर बात करें तो यहां पर बोट ने अपना branding किया है, और इसके साथ साथ यहां पर दूसरे वाले पार्ट के ऊपर यहां पर left और right की marking देखने को मिल जाएगी, यहां पर एक button दिया गया हो है, जहां यहां पर बोट ने अपना branding किया है, और इसके साथ यहां पर एक आपको volume control का button देखने को मिल जाएगा, इसके साथ आपको side वाले पार्ट में आपको USB type C charging port देखने को मिल जाएगा, जिससे आप इस neckband को आसानी से charge कर सकते हो, बोट Rocker C35 के building quality के बारे में बात करें तो आप आपको यहां पर यहां पर यहां पर यह जो band है, वह आपको आई grade silicon material से बनाया गया हो, आपको किसी भी तरीके से आपको इसको भोल करते हो, तो यहां पर आपको किसी भी type neckband के अंदर कोई भी problem नहीं आने वाली है, और यहां पर इसका red and yellow color का combination है, वह मैंने पहले बताए, काफी अच्छी तरीकád का combination आपको यहां पर देए गया हुआ है, और यहां पर आपको जो यहां पर ear birds के साथ, तो एक magnetic ear birds आपको दीए गया हुआ है, और इसकी जो bonding है, काफी हक तक अच्छी bonding आपको यहां पर देखने को मिल जाएगी, और यहां पर इसकी ear birds की जो size यह थो तो वो भी आप यहां पर सिंगल बटन से इसको सिंगल प्रेस करके किसी का call receive कर सकते हो और सिंगल प्रेस करके इसका call को reject भी कर सकते हो अगर आप यहां पर voice assistant का use करना चाथा हो तो यह single बटन से आपको यहां पर simply थोड़े time के लिए करना होगा और आप यहां पे अपने वैस Mission का यूज आसानी से कर सकते हो यहा पे जो वफल्यूम का बटन दिया गए यह वहां से आप न्यूजिक को व ये व改 aup प्रफ और सकते हो अगर आप यहां पे simply for a time के लिए order करने से आप previous one पे आसानी से more कर सकते हो What Rockers 335 के specification के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे Bluetooth version 5.0 देखने को मिल जाएगा और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको USB Type-C charging port भी देखने को मिलने वाला है अब बात करते हैं यहाँ पे IPX rating के बारे में तो यहाँ पे IPX file certified मतलब की water and sweat resistance रहने वाले है मतलब की आपको जिमिंग या फिर किसी भी type outdoor activities कर रहे हो तो आपके लिए यह neckband काफी फाइदमन रहने वाला है और यहाँ पे इसके साथ है SF technology charging technology का use किया गया है मतलब की यहाँ पे आप 10 minute तक इसका charge करते हो तो आपको 10 hour तक का playback time देखने को मिल जाएगा अगर आप इसको 100% charge करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे 40 minute तक का time limit लगने वाला है अब बात करते हैं यहाँ पे इसके drivers के बारे में तो आपको यहाँ पे इसके neckband के अंदर 10 mm का dynamic drivers देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे यह जो neckband है वो काफी low latency के साथ आपको यहाँ पे मिलते हैं wireless Bluetooth headset जो मुझे काफी और तक पसंद आए इसके features और इसके अंदर मिलने वाले वह इस price range के मुताभी काफी अच्छे features आपको यहाँ पे दिये गए हुए इसकी तो price यह ओ भी Amazon की ऊपर 1,999 रुपीज में आपको यह आशानी से मिल जाएगा और कभी-कभी इसकी तो price यह ओ 2500 के आजपास हो सकती है लेकि अभी इसकी price 1,999 रुपीज है तो आप यहाँ पे Amazon की website यह आशानी से purchase कर सकते हो अगर आज काई वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को like and share कर जीजे साथ में अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe कर जीजे साथ में bear icon को भी फ्रेस कर देजे ताकि एसे ही हर एक वीडियो की notification आपके पास जल से जल आती रहे